हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर। तो दोस्तों, हम लोग पढ़ रहे थे Arms And The Man और उसका लास्ट एक्ट चल रहा था। तो लास्ट एक्ट का अभी तक मैंने दो पार्ट बनाया है और ये नेक्स्ट पार्ट होगा और ये बस समाप्त ही होने वाला है, ज़्यादा नहीं बचा है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, love scene between Louka and Sergius हम लोग को पढ़ना है। इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था लूका और निकोला के बीच जो कन्वर्सेशन हो रही थी वो सब हम लोगों ने डिस्कस किया। तो जब निकोला चला जाता है लाइब्रेरी से बाहर तो उसके बाद सर्जियस का प्रवेश होता है। अब सर्जियस आ रहा है, लूका कुछ काम कर रहे टेबल पर। Louka without looking at Sergius pretended to arrange the papers on the table. Louka without looking at Sergius, Sergius को बिना देखे हुए यानी उसको नज़र नज़रअंदाज करते हुए प्रिटेंडेड बहाना बनाती है टू अरेंज व्यवस्थित करने का, द पेपर्स यानी अखबारों को ऑन द टेबल, टेबल पर। यानी एक तरह से देख तो रही है कि सर्जियस आ रहा है लेकिन उसको नज़रअंदाज करने का बहाना बनाती है और टेबल पर पेपर को अरेंज करने लगती है। He came to her, Sergius Louka के पास आता है एंड गेज्ड और घूरता है यानी कि देखता है the arrangement of her sleeve. Sleeve का मतलब एक प्रकार से हम कह सकते हैं एक कपड़ा है। तो जब वो सर्जियस पहुंचता है लूका के पास तो लूका अपने स्लीव को यानी कि अपने आस्तीन को एक प्रकार से थोड़ा सा सही करने लगती है, बाजू को ढकने लगती है कपड़े से। तो उसको देखता है, उस अरेंजमेंट को सर्जियस देखता है, द ब्रासलेट और उसके ब्रासलेट को भी देखता है, एंड द ब्रूज और उसकी चोट को भी देखता है, जो एक खरोच लग गई थी लूका को, उसको भी देखता है कि सही हुआ कि नहीं। She stood motionless without looking at him but fascinated. Louka एकदम गतिहीन हो जाती है, मोशनलेस हो जाती है, मतलब स्थिर हो जाती है, विदाउट लुकिंग एट हिम, और उसकी तरफ देखती भी नहीं, मतलब देखती है लेकिन नज़रअंदाज करती है, नज़रें झुकाए हुई है, बट फैसिनेटेड, हालांकि थोड़ी आकर्षित भी हो जाती है, मोहित भी हो जाती है, प्रसन्न हो जाती है। ही मेड मूवमेंट, अब वो एक कदम बढ़ाता है Sergius, as if to take her in his arms, ऐसा लगता है मानो कि वो लूका को अपनी बाहों में लेने वाला है। Louka requested him not to do trifle with her. Louka कहती है कि मुझसे मजाक मत करना। An officer should not trifle with a servant, एक ऑफिसर को सर्वेंट से मजाक नहीं करना चाहिए। She asked him whether he was a really brave man, वो उससे पूछती है क्या कि क्या तुम एक वास्तव में बहादुर व्यक्ति हो। Sergius replied that he was a brave man. Sergius कहता है हाँ बिल्कुल मैं बहादुर व्यक्ति हूँ।
His heart jumped like a woman's at the first shot, but in the charge he found that he was brave. Sergius बताता है कि जब पहली गोली चली थी युद्ध में तो मैं थोड़ा सा डर गया था, मेरा दिल लड़कियों के समान धड़का था, लेकिन जब मैं आगे बढ़ा तो उसके बाद मैंने बहादुरी से काम किया। He did not praise that sort of blind courage which was showed by a soldier. Sergius कहता है मुझे उस प्रकार के सैनिक नहीं पसंद हैं जो ब्लाइंड करेज होते हैं, मीन्स अंधे साहसी होते हैं। अंधे साहसी का मतलब आगे बताया है। He did not praise, sorry ये तो पढ़ा दिए। The soldiers were afraid of their officer, ऐसे सोल्जर्स जो अपने ऑफिसर से डरते हैं। And put up with insult and blows, और बेइज्जती सहन करते हैं और घूसे सह-, सहन करते हैं। ऐसे सोल्जर्स जो अपने ऑफिसर की बात मानते हैं, उन्हीं के अनुसार काम करते हैं, उनसे डरते हैं, उनके द्वारा किए गए बेइज्जती को सहन करते हैं, उनके घूसे सहते हैं, ऐसे सैनिक मुझे नहीं पसंद हैं। क्योंकि सर्जियस ऐसा नहीं था, वो तो अधिकारियों की आज्ञा का उल्लंघन करके ही युद्ध जीता था। इन सर्जियस ओपिनियन, सर्जियस के विचार से, ही वॉज अलोन, वो अकेला था, एकमात्र था, द ब्रेव साहसी, वो एकमात्र साहसी था, man who, who would defy to the death, जिसने मौत को भी चुनौती दी थी, एनी पावर ऑन अर्थ और ऑन हेवन, या फिर स्वर्ग और पृथ्वी के किसी भी पावर को। सर्जियस कहता है मैं अकेला ही वो व्यक्ति हूँ जिसने, चाहे वो पृथ्वी की बात हो चाहे स्वर्ग की बात हो, किसी भी शक्ति या किसी भी मौत को चुनौती दी थी, मैं अकेला ऐसा व्यक्ति हूँ, यानी मैं डरता नहीं हूँ किसी से। Louka showed her ignorance about the true courage. तो जब इस प्रकार सच्चा साहस क्या होता है, जब सर्जियस ने उसको बताया लूका को, तो लूका थोड़ा सा इग्नोरेंस हो गई, मतलब अज्ञानता प्रकट करने लगी, मतलब बात से हटने लगी कि मुझे नहीं पता है सच्चा कर-, करेज क्या होता है, सच्चा साहस क्या होता है, मुझे नहीं पता। गिविंग हर ओन एग्जाम्पल, अपना एग्जाम्पल देते हुए, सी एडेड, वो कहती है that she was not allowed to show her own will, कि मैं अपनी खुद की इच्छा के अनुसार काम नहीं कर सकती, यानी मैं अपनी इच्छा की मालकिन नहीं हूँ। She had to get his room.
She had to get his room ready for him. लूका ने कहा मुझे आपका रूम भी तैयार करना है, टू स्वीप झाड़ू भी लगाना है, एंड डस्ट और धूल भी साफ करना है, टू फेच एंड कैरी सामानों को ले जाना है, लाना है, सब कुछ व्यवस्थित करना है आपके रूम को। She did not know how it could degrade her if it did not degrade him to have done for him. लूका ने कहा चूँकि ये नौकरानी वाला काम मैं आपके लिए करता हूँ इसलिए इसमें कोई गिरी हुई बात नहीं है, मतलब कोई गिरी हुई बात नहीं, बेइज्जती की बात नहीं है कि मैं नौकरानी हूँ, क्योंकि ये काम मैं आपके लिए करती हूँ। Had she been the empress of Russia she would have married the man of her liking. लूका ने कहा अगर मैं रसिया की इम्प्रेस होती, राजकुमारी होती या राजकुमार, तो मैं अपनी मर्जी के अनुसार शादी कर लेती। She did not know whether he would respond her love to him. लूका कहती मैं तो ये भी, ये भी नहीं जानती कि क्या आप मेरे लव का रिस्पॉन्स देंगे या नहीं। सर्जियस रिप्लाइड, सर्जियस उत्तर देता है, that if he loved her and were the Tsar himself. Sergius कहता है अगर मैं तुमसे प्यार करता हूँ और अगर मैं जार होता, यानी रूस का शासक, रूस के शासक को जार कहते हैं, तो सर्जियस कहता है अगर मैं तुमसे प्यार करता और रूस का जार होता, he would have made her his queen, तो तुम्हें मैं अपनी रानी बना लेता। But he loved another woman, लेकिन मैं दूसरी लड़की से प्यार करता हूँ। As high above her as heaven is above earth, और वो उतना ऊंचा है जितना कि आकाश, ज-, जैसे कि, अ, धरती से आसमान जितना ऊंचा है उतना ही वो लड़की तुमसे ऊंची है। सर्जियस बताता है कि जिस लड़की से मैं प्यार करता हूँ उसमें और तुम में उतना ही अंतर है जितना कि धरती और आकाश में है, यानी कि वो रैना से प्यार करता था। बट लूका सरप्राइज्ड हिम, लेकिन लूका ने उसे आश्चर्यचकित कर दिया। कैसे? That his desire would not be fulfilled. लूका ने कहा तुम्हारी ये जो इच्छा है रैना को पाने की ये पूरी नहीं होगी, नॉट बी फुलफिल्ड, पूरी नहीं होगी, because that woman would never marry him, क्योंकि वो औरत तुमसे शादी ही नहीं करेगी। The Swiss her lover had come, क्योंकि उसका लवर जो है, उसका प्रेमी जो है स्विस, यानी जो चॉकलेट क्रीम सोल्जर है, भगोड़ा है, वो आ गया है Bluntschli, and he was equal to ten Sergius, और वो टेन सर्जियस के बराबर, यानी तुमसे दस गुना अच्छा है। एट दिस, इस चीज़ पर, यानी इस बात पर, सर्जियस ग्रू फ्यूरियस, सर्जियस क्रोधित हो जाता है। Caught her fiercely to his arm, और उसको लूका को अपनी बाहों में पकड़ लेता है। एंड सेड, और कहता है that he would kill the Swiss, कि मैं स्विस को मार डालूंगा।
And afterwards would do what he liked, और उसके बाद मैं वही करूँगा जो मुझे पसंद आएगा। बट लूका रिप्लाइड, लेकिन लूका उत्तर देती है, that the Swiss had beaten him in love and he might beat him in war. Luca उसको बताती है कि स्विस ने तुम्हें प्यार में तो हरा ही दिया है, युद्ध में भी हरा देगा। Sergius did not believe that Raina was capable of trifling with him. Sergius को विश्वास नहीं होता कि रैना उसके साथ ऐसा कर सकती है, ट्रिफल, ऐसा ट्रिफलिंग कर सकती है, यानी ऐसा मजाक कर सकती है, भद्दा मजाक कर सकती है। Luca told him whether Raina would behave the Swiss if he said to her that Luca was in Sergius' arm. Luca ने उससे कहा कि क्या रैना स्विस अफसर का विश्वास करेगी अगर वह रैना से कह दे कि सर्जियस ने लूका का आलिंगन किया है, मतलब गले लगाया है। Sergius then released her from his arms and struck his arms upon his breast. Sergius उसके बाद लूका को रिलीज कर देता है, छोड़ देता है अपनी बाहों से और अपने सीने पर स्ट्रक करने लगता है, यानी कि मुक्का मारने लगता है, घूसा मारने लगता है, ठोकने लगता है। He told her that she belong to him. Sergius ने लूका से कहा कि तुम मेरी हो, तुम मुझसे बिलोंग करती हो। He was sure that Louka loved him. वो सर्जियस जो था वो पूरी तरीके से जानता था कि लूका मुझसे प्यार करती है। एंड डिक्लेयर्ड, और उसने घोषणा भी कर दी, that if he choose to love her, यदि मुझे अपने प्यार का या मुझे अपने प्यार को चुनना हुआ, ही वुड मैरी हर, तो मैं तुमसे शादी कर लूँगा। And if his hands ever touched her again, अगर मेरे हाथ तुमको अब दोबारा छुएंगे, they would touch his affianced bride, तो वो अपनी पत्नी को छुएंगे। सर्जियस ने घोषणा कर दी कि अगर मैं अब तुम्हें दोबारा छूऊंगा तो उस दिन से तुम मेरी पत्नी हो जाओगी, यानी कि मैं अपनी पत्नी को छूऊंगा। अब आगे बात होगी Bluntschli's arrival and Sergius challenge. Bluntschli का प्रवेश होता है और सर्जियस को चैलेंज, यानी सर्जियस भी चैलेंज देता है ब्लंशली को। ब्लंशली प्रवेश करता है, लूका चली जाती है, फिर सर्जियस ब्लंशली को चुनौती देता है युद्ध की। तो वही सारी बातें यहाँ पर डिस्कस होने जा रही हैं। लूका वेंट अवे, लूका बाहर चली जाती है। And Bluntschli entered the room, और ब्लंशली प्रवेश करता है रूम में, with papers in his hand, अपने हाथों में पेपर लिए हुए कुछ। By the way he uttered that Louka was a remarkable woman. जैसे ही ब्लंशली ने प्रवेश किया तुरंत ब्लंशली बोल उठा कि लूका अच्छी लड़की है। Sergius spoke to Captain Bluntschli in a serious tone. गंभीर आवाज़ में सर्जियस ने ब्लंशली से कहा that he was his rival, कि तुम मेरे प्रतिद्वंदी हो, And had deceived him, और तुमने मुझे धोखा दिया है। He challenged Bluntschli to meet him in the drilling ground on the Klissoura road. उसने कहा तुम मुझसे क्लिसोरा रोड पर ड्रिलिंग ग्राउंड में मिलो। ये क्लिसोरा रोड और ड्रिलिंग ग्राउंड एक नाम है, रोड का या ग्राउंड का नाम है। तो कहा ड्रिलिंग ग्राउंड में और क्लिसोरा रोड पर तुम मुझे मिलो, तुम मुझसे मिलो। एलोन अकेले, ऑन हॉर्स बैक घोड़े पर बैठ कर आना, विद हिज स्वॉर्ड अपनी तलवार लेकर के, यानी हम लोग वहाँ युद्ध करेंगे। Bluntschli replied that he would bring a machine gun and not a sword. Bluntschli ने कहा मैं तलवार लेकर नहीं आऊँगा, मैं मशीन गन लेकर आऊँगा। एंड दिस टाइम और इस बार, there would be no mistake, कोई गलती नहीं होगी अबाउट द कार्ट्रिज, गोलियों की, यानी इस बार हमारे पिस्टल में गोली भी होगी और असली गोली होगी। युद्ध की तरह नहीं कि मुझे नकली गोली मिल गई थी तो तुम युद्ध जी-, जीत गए थे। वो दुर्भाग्य था हमारा कि हम लोग को नकली गोली मिल गई थी और तुम युद्ध जीत गए थे, लेकिन इस बार आऊँगा तो मशीन गन लेकर आऊँगा और असली गोली भर के लाऊँगा। Sergius offered to lend him his best horse. Sergius ने कहा ठीक है, मैं तुम्हें अपना बढ़िया घोड़ा भी दे दूंगा। But he prefer to fight on foot. लेकिन ब्लंसली ने कहा नहीं, मैं अकेले आऊँगा और पैदल आऊँगा, घोड़े की कोई ज़रूरत नहीं। एट दिस टाइम, इसी समय अराइव्ड रैना, रैना का प्रवेश होता है। एंड हियरिंग दियर टॉक्स, उनके बातों को सुनती है, अबाउट वार, युद्ध के बारे में। आस्केड देम, उनसे पूछने लगती है, why they were going to fight, कि तुम लोग लड़ने क्यों जा रहे हो। Bluntschli could not give her any reason, Bluntschli कोई कारण नहीं बता पाता है। बट ही अश्योर्ड, लेकिन वो विश्वास दिलाता है हर उसे, that no harm would be done, कि कोई हानि नहीं होगी। In the morning he would go away, सुबह के समय वो जाएगा, फ्रॉम होम, घर से, and would never see him, and she would never see him और हियर ऑफ हिम, और उसके बाद वो उसे कभी देख नहीं पाएगी, उससे मिल नहीं पाएगी। Sergius turn to Raina, Sergius Raina की तरफ मुड़ता है, एंड अक्यूज्ड हर, और उस पर आरोप लगाता है, that he that she was in love with the Swiss, कि तुम स्विस से प्यार करती हो, तुम ब्लंसली से प्यार करती हो। बट ब्लंसली रिप्लाइड, लेकिन ब्लंसली तुरंत उत्तर देता है, that it was all nonsense, कि सब व्यर्थ बातें हैं, because the young lady did not know did not know whether he was bachelor और मैरिड, क्योंकि इस लेडी को यानी रैना को ये भी नहीं पता कि मैं कुंवारा हूँ या मेरी शादी हो गई है। रैना वॉज एस्टॉनिश्ड, रैना आश्चर्यचकित हो गई, एंड आस्केड हिम इमीडिएटली, और उससे पूछने लगी, वेदर ही वॉज मैरिड, कि क्या तुम, क्या तुम्हारी शादी हो, हो चुकी है। In her question Sergius perceived the evidence of her guilty conscience. जब ऐसा क्वेश्चन रैना ने पूछा ब्लंसली से कि क्या तुम्हारी शादी हो गई है, तो सर्जियस तुरंत समझ गया कि ज़रूर कोई ना कोई रहस्य छुपा हुआ है।
इसकी आत्मा में, यानी कि रैना के दिल में कोई रहस्य छुपा हुआ, यानी कहीं ना कहीं वो प्यार वाली जो भावना है ब्लंशली के प्रति, वही रहस्य रैना के दिल में छिपा हुआ है, ये तुरंत सर्जियस समझ जाता है। ब्लंशली इन्फॉर्म्ड सर्जियस, लेकिन ब्लंशली सर्जियस को बताता है that Raina received him while he was threatening her to shoot with his pistol. Bluntschli ने सर्जियस से कहा रैना हमें उस समय मिली जब मैं उसके सिर पे पिस्टोल रखे हुए थे, यानी कि उसको धमकी दे रहा था कि उसको शूट कर दूँगा, उस समय मुझे रैना मिली। बिकॉज ही वांटेड रिफ्यूज, क्योंकि मैं शरण लेना चाहता था उस समय, छुपना चाहता था। As the Bulgarian cavalry was pursuing, क्योंकि जो बुल्गारियन घुड़सवार सेना थी वो वो मेरा पीछा कर रही थी। He would have killed her if she uttered a cry, अगर रैना उस समय चिल्लाती, थोड़ा सा आवाज़ भी करती तो मैं उसको तुरंत मार देता। तो उस समय रैना मुझे मिली, इसलिए मेरे और रैना के बीच में कोई प्यार नहीं है। तो आगे हम लोग को पढ़ना है revelation of Raina's love to Bluntschli and Louka's love to Sergius. Revelation means होता है खुलासा। तो रैना के प्यार का ब्लंशली के प्रति खुलासा, यानी कि ब्लंशली के प्रति रैना का जो प्यार था उसका खुलासा हुआ, और सर्जियस के प्रति जो लूका का प्यार था उसका खुलासा हुआ। Sergius found that he was on wrong point. Sergius को पता चला कि शायद मैं ही गलत हूँ। He did not accept Bluntschli's advice to tender his apology to Raina. तो ब्लंशली ने सर्जियस से कहा तुम गलत हो और तुम रैना से माफ़ी मांगो, लेकिन सर्जियस ने कहा मैं माफ़ी नहीं मांगूँगा। Raina said to Bluntschli that his friend was spreading the horrible story about her. Raina ने ब्लंशली से कहा तुम्हारा जो मित्र है, एक मित्र है जिसको तुमने स्टोरी सुनाई थी मेरे और तुम्हारे बारे में, वो स्टोरी को बहुत फैला रहा है, सभी को बता रहा है। बट लेकिन शी वॉज शॉक्ड, वो शॉक्ड रह गई, यानी कि दम रह गई एकदम। टू लर्न ये जान करके that his friend was burnt alive, कि उसका मित्र जो था वो तो जलकर मर गया। Sergius called war fraud like love. Sergius ने कहा कि ये प्यार की तरह युद्ध भी एक फ्रॉड है। Raina resented her latter remark. Raina ने नाराजगी प्रकट की उसकी अंत वाली बात पर। Sergius told her that Bluntschli came back because he was interested in Raina.
And he got all information from Louka. Sergius ने कहा कि ब्लंसली वापस आया है क्योंकि वो रैना को चाहता है और उसने सारी इन्फॉर्मेशन लूका से ले ली है। रैना कन्फेस्ड, रैना ने स्वीकार किया, दैट कि she looked out of the window, कि उसने विंडो से देखा था, as she went upstairs, जब वो सीढ़ियों पर चढ़ रही थी, to have another sight of her hero, अपने हीरो को देखने के लिए, यानी कि सर्जियस को देखने के लिए जब रैना सीढ़ियों पर चढ़ रही थी तो मैंने भी उसको देखा है, रैना ने कहा। She also saw that Sergius was making love with Louka. Raina ने कहा मैंने ये भी देखा है कि तुम लूका से प्यार कर रहे थे। Sergius realised that his romance was shattered. Sergius को अब महसूस हुआ, उसे ज्ञात हुआ कि जो उसका रोमांस है वो समाप्त हो गया है। And he refuse to fight with Bluntschli, और उसने कहा कि ब्लंसली भाई अब मैं तुमसे युद्ध नहीं करूँगा क्योंकि मैं हार गया। फॉर हिम, उसके लिए the life appear to be farce, उसके लिए लाइफ अब एक झूठा साबित हो गया कि लाइफ जीवन झूठा है। Raina pass the remark, Raina ने आगे कहा, टिप्पणी किया, that Sergius should better fight with his rival Nicola. Raina ने कहा कि तुम्हें अपने प्रतिद्वंदी निकोला से लड़ना चाहिए। क्यों? क्योंकि निकोला भी लूका को चाहता है और तुम भी लूका को चाहते हो। तो रैना ने सर्जियस से कहा तुम निकोला से लड़ो, ब्लंसली से मत लड़ो, क्योंकि ब्लंसली की तो मैं अब हो ही चुकी हूँ। It would it would be a tragedy, बड़ी दुखद घटना होगी, if Louka was given to a middle aged servant in marriage. अगर लूका की शादी उस सर्वेंट से हो गई, यानी निकोला से हो गई, जो एक उम्र दराज का आदमी है, जिसकी उम्र ज़्यादा है। मिडिल एजेड का मतलब थोड़ा सा एजेड हो गया, जिसकी उम्र ज़्यादा है। लूका अगर उससे शादी करती है सर्वेंट से, निकोला से, तो ये बड़ी दुखद घटना होगी। ये रैना ने सर्जियस को बताया। सर्जियस से कहा तुम जाओ निकोला से लड़ो, नहीं अगर कहीं लूका की शादी निकोला से हो गई तो ये बड़ी दुखद घटना होगी। Sergius then became extremely puzzled. उसके बाद सर्जियस थोड़ा सा पजल्ड हो जाता है, घबरा जाता है। रैना अक्यूज सर्जियस, रैना ने फिर उल्टा सर्जियस पर आरोप लगाया, of having appointed Louka as a spy on them, कि तुमने लूका को हम पर नज़र रखने के लिए जासूस के रूप में लगाया है, तुमने लूका को जासूस के रूप में नियुक्ति की है ताकि वो हम पर नज़र रख सके। He rewarded Louka by showing his love to her, और उस बदले में तुमने लूका को अपना प्यार दिया है, यानी कि इनाम में तुमने लूका को क्या दिया है, प्यार, यानी तुम उससे प्यार करने लगे हो।
Raina asked him, Raina ने उससे पूछा, टू डिनाई क्या कि क्या तुम इनकार कर सकते हो whether Louka told him about Bluntschli being in her room और to deny that he was showing love to her when she told him. Raina ने सर्जियस से कहा कि जब लूका ने हमारे दोनों के बारे में यानी ब्लंसली और रैना के बारे में जब तुम्हें कहानी बताई होगी कमरे वाली, तो तुम उसी समय से हमें छोड़ करके लूका से प्यार करने लगे होगे, क्या तुम इस बात से इनकार कर सकते हो? रैना ने खुद पूछा कि जब हमारे बारे में, हम दोनों के बारे में लूका ने तुमसे बात बताई कि हम दोनों कमरे में थे, जो पूरी कहानी हुई वो बताई होगी, तो तुम उसी दिन से हमें छोड़ करके यानी रैना को छोड़ करके लूकस प्यार करने लगे होगे, क्या तुम इस बात को मानते हो, इनकार करते हो? Sergius called Raina a tiger cat. फिर सर्जियस रैना को कहता है कि तुम टाइगर बिल्ली हो। Bluntschli told Raina that he was doing so in order to defend himself. Bluntschli inquired about Louka. Bluntschli told Raina, Bluntschli Raina को बताता है that he was doing so, वो ऐसा कर रहा है in order to defend himself, स्वयं को बचाने के लिए। ब्लंसली इंक्वायर्ड अबाउट रैना, अब ब्लंसली रैना के बारे में पूछता है, सॉरी ब्लंसली लूका के बारे में पूछता है। रैना लिप, अ, अ, जब ब्लंसली रैना से पूछता है कि लूका कहाँ है, रैना रिप्लाइड, तो रैना उत्तर देती है that she might be listening at the door, कि वो दरवाजों पर, दरवाजे पर, अ, छिप कर चुपके से सुन रही होगी हमारी लोग की बातें। व्हेन सर्जियस वेंट आउट, जब रैना जाता है बाहर, she discovered Louka at the door, तो सच में दरवाजे पर ही छिपी रहती, वहीं पर उसको पा जाता है। He dragged her inside the room, वो उसको खींच करके रूम में लाता है, and submitted her to Bluntschli's judgement, और ब्लंसली के सामने खड़ा कर देता है, कहता है पूछो जो इससे पूछना है। But Bluntschli refuse to pass any judgement upon her, लेकिन ब्लंसली कुछ भी कहने से पूछने से इनकार कर देता है कि मैं इनसे क्या पूछूँ। Louka declare that she was not ashamed, Louka भी कहती कि मुझे कोई शर्म नहीं आ रही है, because her love was at stake, क्योंकि हमारा लव चरम पर है। She added that her love was stronger than Raina's love. Louka ने कहा जो हमारा प्यार है वो रैना के प्यार से काफ़ी मजबूत है। और टू चॉकलेट क्रीम सोल्जर, यानी जो रैना का प्यार है चॉकलेट क्रीम सोल्जर, उसके अपेक्षा हमारा प्यार काफ़ी मजबूत है। तो इस प्रकार दोस्तों इतना आप पढ़िए, इसके बाद एक पार्ट और आएगा, थोड़ा सा एकदम बचा हुआ है, उसको मैं अभी तुरंत हो सकता है अपलोड कर दूं। ओके।